आज हम बनाने जा रहे हैं कूटू के आटे का चीला। चीला बनाने के लिए 1 कप कूटू का आटा लिया है। इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच दही, 1 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, आधा छोटा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 1 कद्दूकस की हुई गाजर, 1 मीडियम साइज का कच्चा कद्दूकस किया हुआ आलू, स्वाद अनुसार व्रत वाला सेंधा नमक। सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करेंगे। चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक घोल बना के तैयार करेंगे। घोल अभी गाढ़ा है, थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे। घोल में हम थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। एक साथ पानी डालने से घोल पतला भी हो सकता है। घोल की कंसिस्टेंसी को हमने इस तरीके से रखा है। घोल बनके तैयार हो गया है। घोल को ढक के 5 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि आटा अच्छे से फूल जाए। चीला सेकने के लिए गैस पे तवा गर्म होने रख दिया है। तवा को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। 5 मिनट हो गए हैं घोल को रखे हुए। घोल भी अच्छे से सेट हो गया है। घोल को तवा के ऊपर डालेंगे। इस तरीके से थोड़ा सा घोल लेंगे। अब इसको फैला देंगे, गोल शेप दे देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही चीला को थिक होने देंगे। जब ये एक तरफ से थोड़ा सिक जाएगा तब इसको पलटेंगे। चीला ऊपर से काफ़ी थिक हो गया है। अब इसके ऊपर हल्का सा घी डाल देंगे। चीले को अब पलट देंगे, हल्के हल्के हाथों से छुटाएंगे। इस तरीके से दबा देंगे। चीले को दोनों तरफ ब्राउन होने तक सेक लेंगे। दोबारा से चीला को पलट देंगे। इसी तरीके से पलट पलट के चीला को सेक लेंगे। रेसिपी अच्छी लग रही है तो इसको लाइक कर दीजिए।
चीला दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन हो गया है। देखिए कितना अच्छा चीला बन के आ रहा है। इसी तरीके से दूसरा चीला सेकेंगे। पहले तवा को ग्रेस करेंगे, इसके ऊपर घोल डालेंगे, घोल को अच्छे से फैला देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे ही चीला को ठीक होने देंगे। चीले के ऊपर हल्का सा घी डाल देंगे। चीला ठीक हो गया है, अब इसको पलट देंगे। हल्के हल्के हाथों से दबा देंगे। इस चीले को भी दोनों तरफ ब्राउन होने तक सेक लेंगे। दूसरा चीला भी दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन हो गया है। देखिए ये भी चीला अच्छे से सिक गया है। बहुत ही आसानी से कूटू के आटे के चीले बनके तैयार हो रहे हैं। इसको भी तवा से बाहर निकाल लेंगे। देखिए कितने अच्छे चीले बनके आए हैं। इसी तरीके से सारे चीले बना के तैयार कर लेंगे। कूटू के आटे का चीला सर्व करने के लिए तैयार है। मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.